फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे channel agriculture point में। और आज हम लेकर आए हैं BSc agriculture 5th Semester का जो नेक्स्ट पेपर होना है Production Technology For Fruits And Plantation Crops का, उसके कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूँ। आइए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। केला का वानस्पतिक नाम क्या है और इसमें कितने टू एन पाए जाते हैं, गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो इसका वानस्पतिक नाम जो है पूसा मेरासिडियाका है और इसमें गुणसूत्र जो होते हैं 22 और 43 पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केला का उत्पत्ति स्थान क्या है? तो केला का उत्पत्ति स्थान जो है असम, बर्मा और इंडो चाइना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केला में प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो केला में प्रसारण दोस्तों जो होता है अधोभूस्तारी या सकर्स द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रोपण का समय व अंतर। केला में रोपण का समय और क्या अंतर रहता है? तो रोपण का समय जो होता है जून से जुलाई होता है और अंतरण जो होता है 3 मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केला की पैदावार होती है, तो केला की कितनी पैदावार होती है? तो दोस्तों 20 से 25 किलोग्राम प्रति वृक्ष से होता है, मतलब 20 से 25 किलोग्राम एक पेड़ से मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुपारी का वानस्पतिक नाम क्या है? तो सु-, सुपारी का वानस्पतिक नाम अरेका कटेचू है और इसमें गुणसूत्र जो होते हैं टू एन बराबर बत्तीस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुपारी का खाने वाला भाग तथा उत्पत्ति स्थान। सुपारी का खाने वाला भाग जो दोस्तों होता है वो इंडोस्पर्म होता है और इसका उत्पत्ति स्थान इंडिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सुपारी के, अ, स्पेसिंग कितनी होती है? तो सुपारी में स्पेसिंग कितनी होती है? नब्बे इंटू नब्बे सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, सुपारी का बाई प्रोडक्ट क्या है? तो बाई प्रोडक्ट जो सुपारी का है वो चोंगरू है, चोंगरू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुपारी का प्रवर्धन किसके द्वारा होता है? तो सुपारी का प्रवर्धन जो होता है बीजों के द्वारा होता है। ये दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना है, जिससे आपको पूर्ण लाभ प्राप्त हो सके। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रबड़ की जांच किसके की जाती है, किससे की जाती है? तो हाइड्रोमीटर से की जाती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबड़ का वानस्पतिक नाम क्या है? तो रबड़ का वानस्पतिक नाम दोस्तों जो है हैविया ब्रेसिलेंसिस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रबड़ में प्रवर्धन किसके द्वारा होता है? तो रबड़ में प्रवर्धन जो होता है कलिकायन द्वारा होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, भारत में काफ़ी सबसे ज़्यादा किस राज्य में होती है? तो भारत में काफ़ी जो होती है कर्नाटका में होती है। कहाँ होती है दोस्तों? कर्नाटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कॉफ़ी के लिए कितने तापमान की टेम्परेचर की आवश्यकता होती है? तो कॉफ़ी के लिए 12 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में कॉफ़ी सबसे ज़्यादा प्रसारित की जाती है कहाँ की, किससे की जाती है? ये बीजों से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योरिंग क्रिया किससे संबंधित है? तो क्योरिंग क्रिया जो दोस्तों होता है काफ़ी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, काफ़ी की कितनी जातियां हैं? तो काफ़ी की कितनी जातियां हैं? तो ये टू टाइप्स की होती हैं। नंबर एक होता है कॉफ़ी अरेबिका होती है और कॉफ़ी कोनेफोरा होती है, कोनेफोरा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी का वानस्पतिक नाम क्या है? तो काफ़ी का वानस्पतिक नाम जो होता है काफ़ी अरेबिका है और काफ़ी रोबस्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, काफ़ी की फैमिली तथा टू एन कितने होते हैं, इसमें क्या होते हैं? तो कॉफ़ी की जो फैमिली है रुबेसी है और इसमें टू एन बराबर बाईस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कहाँ होती है? तो सबसे ज़्यादा कॉफ़ी जो है वो असम में, भारत में होती है, असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में चाय का, चाय कब से पैदा होती है? तो भारत में चाय की शुरुआत मतलब कब से पैदा की जाती है? तो 1836 से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चाय के ऊपर अनुसंधान कार्य कब से शुरू हुआ? तो चाय के ऊपर अनुसंधान कार्य जो है अठारह सौ इक्यानबे से शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चाय का उत्पत्ति स्थान है? तो चाय का उत्पत्ति स्थान जो है चाइना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बेर का कुल कौन सा है? तो बेर का कुल जो होता है रेहमनेसी होता है। दोस्तों ये बहुत ही important question है, इसको अपनी नोटबुक में अवश्य ही नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेर किस जलवायु का वृक्ष है? तो बेर जो है उष्ण एवं उष्ण उप-, उपोष्ण दोनों का है, तो इसमें दोमट मिट्टी की जरूरत होगी। बेर जो है उष्ण तथा शुष्क दोनों जलवायु का है और इसमें दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेर में प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो बेर में प्रसारण दोस्तों जो होता है बीज द्वारा भी हो जाता है, वर्म कलिकायन और वलय कलिकायन द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बेर में फूल आने का समय है, तो बेर में फूल किस टाइम आते हैं दोस्तों? तो ये नवंबर से दिसंबर में आते हैं, जाड़े के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बेर की पैदावार कितनी होती है? तो बेर की पैदावार जो दोस्तों होती है तीन से चार कुंटल पर, पर वृक्ष होती है। एक वृक्ष पर तीन से चार कुंटल बेर लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चाय में प्रति हेक्टेयर पौधों की संख्या है, तो चाय में कितने पौधे लगते हैं एक हेक्टेयर में? तो दस हज़ार लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चाय के पौधे में गहन कृंतन किया जाता है, गहन कृंतन कब किया जाता है? तो चार से पाँच वर्ष पश्चात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाथ से परागण सबसे उपयोगी होता है, तो किसमें होता है? खजूर में हाथ से परागण सबसे उपयोगी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत विश्व का सबसे बड़ा काजू उत्पादक है, उत्पादक है। नेक्स्ट प्रोसेसर भी है, उपभोक्ता भी है, तो ये तीनों भारत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बेर की देर से पकने वाली प्रजाति कौन सी है? देर से जो बेर में पकती है प्रजाति वो उमरान है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, लीची में प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो लीची में प्रसारण जो होता है गूटी और इनार्चिंग द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लीची का उत्पत्ति स्थान है, तो लीची का उत्पत्ति स्थान जो है चीन है। क्या है? दक्षिणी चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? तो आम का वानस्पतिक नाम मैंगीफेरा इंडिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लीची में फूल फूल आने का समय है, तो लीची में फूल दोस्तों कब आता है? दिसंबर से जनवरी में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लीची की उपज कितनी होती है? तो लीची की उपज जो होता है दोस्तों वो 100 से 125 केजी पर वृक्ष होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनानास के लिए जलवायु तथा मिट्टी कैसी होनी चाहिए? तो अनानास के लिए दोस्तों जलवायु जो है उष्ण जलवायु होनी चाहिए और मिट्टी जो है बलुई दोमट मिट्टी होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनानास में प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो अनानास में प्रसारण दोस्तों जो होता है अधोभूस्तारी या क्राउन द्वारा होता है, क्राउन द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनानास में प्रसारण का समय तथा दूरी होती है, प्रसारण का समय व दूरी कितनी होती है? तो वर्षा ऋतु होता है प्रसारण का समय और दूरी जो होती है डेढ़ सौ से साठ, डेढ़ सौ इंटू साठ सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनानास की उपज होती है, तो अनानास की उपज दोस्तों कितनी होती है? डेढ़ सौ से ढाई सौ क्विंटल पर हेक्टेयर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नाशपाती का रोपण का समय है, तो नाशपाती का रोपण का समय जो है फरवरी से मार्च होता है दोस्तों। ये दोस्तों आपने चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे आपको। और दोस्तों ये इसी टाइम नहीं, बहुत ही लंबे समय तक आपके काम आने वाला चैनल है, इस पर लगातार आपको अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड कराए रहे जाएंगे। आइए चलते हैं क्वेश्चन आगे की तरफ। नाशपाती में फूल आने का समय है, तो फूल आने का नाशपाती में समय फरवरी से अप्रैल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नाशपाती का उपज होती है, तो नाशपाती की उपज जो होती है एक से डेढ़, डेढ़ से दो कुंटल तक हो जाती है, कुंटल पर वृक्ष होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाशपाती की प्रजाति है, तो नाशपाती की प्रजाति दोस्तों जो है फर्टिलिटी है, कॉन्फ्रेंस है और डा जूल्स ग्रुयट है, गोयट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनानास की मुख्य प्रजाति कौन सी है? तो अनानास की मुख्य प्रजाति तो है क्वीन है, मारिसस है, जॉइंट क्यू है और स्थूल केले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अमरूद का उत्पत्ति स्थान है तो अमरूद का उत्पत्ति स्थान कौन सा है दोस्तों? तो ये ट्रॉपिकल अमेरिका है, ट्रॉपिकल अमेरिका है। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें और Comment करना बिल्कुल ही ना भूलें, जिससे हमें भी पता चले कि आप लोगों को कितना ये पसंद आया वीडियो। Thanks for watching दोस्तों।